आज मैं आपको patiala salwar ki cutting बताऊंगी। ये मेरे पास पाँच मीटर कॉटन का फैब्रिक है। इस video में आप देखोगे कि कैसे मैंने पाँच मीटर फैब्रिक से कमीज़ का कपड़ा निकाल के अलग से रख लिया है और उसके बाद patiala salwar ki cutting की है। इससे पहले तीन पार्ट्स में मैंने salwar cutting के अलग-अलग तरीके बताए हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Hello friends, myself Dolly and welcome you in Dolly Design Studio. It's a one stop destination who want to learn designing. अगर आपको ये video पसंद आता है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें। आइए अब हम patiala salwar ki cutting देखते हैं। ये मेरे पास पाँच मीटर कॉटन का फैब्रिक है। पहले मैं इस पूरे कॉटन के फैब्रिक को डबल में कर लूँगी। तो ये मेरे पास जो कॉटन का फैब्रिक है ये पहले से ही डबल है। फैब्रिक को डबल फोल्ड करने के बाद जो ओपन वाली साइड रहती है हम उधर से salwar की ड्राफ्टिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं salwar के पैनल्स निकालने के लिए फैब्रिक को सिंगल फोल्ड करूंगी। यहाँ पर मैं पैनल की चौड़ाई चौदह इंच रखूँगी, तो मैं उसका हाफ सात इंच के पैनल्स का फोल्ड लगाऊंगी। तो मैं इस पाँच मीटर फैब्रिक से salwar के पैनल निकालने के बाद ये जो आगे का फैब्रिक रहता है इसमें से अपने लिए kurti निकालूंगी। तो यहाँ पर मैं एक्सेल साइज़ तक kurti निकाल सकती हूँ। मैं यहाँ पर salwar की लेंथ रखने के लिए जितनी मुझे बेल्ट लेनी है उससे एक इंच कम, यानी मुझे पाँच इंच की बेल्ट लेनी है तो चार इंच मैं ऊपर बढ़ाकर रखूँगी और नीचे जितनी लेंथ लेनी है उस पर निशान लगा लूँगी। तो यहाँ पर मुझे उनतालीस इंच की salwar रखनी है और फिर मैं यहाँ से पैनल की cutting कर लूँगी। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैनल्स निकालने के बाद जो भी फैब्रिक बचता है उसको हमें एक सिंगल फोल्ड करना है, यानी फोल्ड को आगे तक अच्छे से सेट करना है और बिछा लेना है। और बिछाने के बाद जितनी आपको कमीज़ की लेंथ रखनी है, यहाँ पर मुझे चालीस इंच की कमीज़ रखनी है तो मैं उसमें तीन इंच ऐड करके तरतालीस इंच पर निशान लगा लूँगी। तो इस तरह मैं यहाँ पर ये फैब्रिक कमीज़ की cutting के लिए रख लूँगी। ऐसे ही हम पाँच मीटर फैब्रिक से कमीज और patiala salwar निकाल सकते हैं। इसके बाद जो आगे का फैब्रिक रहता है इससे हम कलियां निकालेंगे।
कलियाँ निकालने के लिए आप देख सकते हैं कि फिर से फैब्रिक को डबल फोल्ड किया हुआ है। अब मैं कली की लेंथ रखूँगी। तो कली की लेंथ रखने के लिए जैसे हमने पैनल्स की लेंथ निकाली थी कि पाँच इंच की बेल्ट रखनी है, उससे एक इंच कम मैं चार इंच लूँगी और जितनी मुझे कलियों की या salwar की लेंथ रखनी है उस पर निशान लगा लूँगी। तो यहाँ पर मैं उनतालीस इंच पर निशान लगा लूँगी और नीचे से पोंचे की लेंथ रख लूँगी, जिसे मैं डेढ़ या दो इंच रखती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो इंच लिया हुआ है। और ऐसे ही मैं आसन का निशान लगा लूँगी। उसके लिए भी मैं चार इंच ऊपर बढ़ाकर चौदह इंच पर आसन का निशान लगा लूँगी। और फिर मैं पोंचे और आसन के पॉइंट को मिला दूँगी। इस तरह हमारी दो कलियों की ड्राफ्टिंग हो गई। अभी मैं यहाँ पर दो कलियाँ कट कर लूँगी। कट करने के बाद मैं इन दोनों कलियों को आगे के फैब्रिक पर इस तरह सेट करूँगी और आगे की दो कलियाँ भी कट कर लूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि patiala salwar की जो कलियाँ हैं उनकी चौड़ाई बहुत ही ज़्यादा है। ये एक एंड से दूसरे एंड तक पूरे फैब्रिक की कली रख दी जाती है, तभी ही patiala salwar की जो घेर होती है ज़्यादा बनती है। तो इस तरह मेरी patiala salwar की चार कलियाँ कट गई और ये जो आगे का फैब्रिक है इससे मैं बेल्ट निकाल लूँगी और जो पोंचे के लिए फैब्रिक होता है वो निकल जाएगा। अभी यहाँ पर जो salwar की बेल्ट रहती है उसकी चौड़ाई के लिए हमें हिप में 10 इंच ऐड करने होते हैं। तो मेरी 40 इंच की हिप है, उसमें 10 इंच ऐड करके 50 इंच की बेल्ट रखूँगी और साढ़े सात इंच उसकी लंबाई रखूँगी, जिसमें 5 इंच रेडी रह जाएगा। अभी मेरी salwar की बेल्ट भी कट कर रेडी हो गई। इस तरह आपने देखा कि patiala salwar ki cutting कैसे होती है। इससे जो नेक्स्ट video होगा उसमें मैं आपको patiala salwar की स्टिचिंग बताऊंगी। I hope आपको ये video पसंद आया होगा। तो इस तरह मेरी ये patiala salwar ki cutting हो गई। Thank you for watching.